श्योपुर-सुस्त गति से पुल निर्माण किए जाने की वजह से बारिश शुरू होने से पहले पुल का निर्माण पूरा नहीं हो सका। इस वजह से चार गांवों के ग्रामीणों को हर साल की तरह इस साल भी ग्रामीणों को जान का जोखिम उठाकर फूटी हुई पुरानी नाव से उफनती नदी पार करनी पड़ रही है। नदी का जलस्तर बढ़ जाने की वजह से नाव के डूबने का खतरा बना रहता है, लेकिन अन्य कोई रास्ता न होने की वजह से परेशान ग्रामीण अपनी और अपनी बच्चों की जान का जोखिम उठाकर नदी पार करने को मजबूर है। देखिए ये रिपोर्ट। हम बात कर रहे हैं शहर की सीमा से होकर गुजर रही सीप नदी के उस पार बसे मलपुरा, प्रेमपुरा सहित चार गांवों की, जहां के ग्रामीणों को गांव से शहर और बच्चों को स्कूल कोचिंग आने जाने के लिए वर्षों पुरानी फूटी हुई नाव से नदी की मझधार पार करनी पड़ रही है। बारिश का समय होने की वजह से सीप नदी का जलस्तर बढ़ गया है, लेकिन मजबूर ग्रामीण और उनके बच्चे नाव से नदी पार करके गांव से शहर आने जाने को मजबूर है, जिसे आप भी इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से ये बच्चे स्कूल जाने के लिए अपने गांव के लोगों के साथ उफनती हुई सीप नदी को फूटी हुई नाव से पार कर रहे हैं। इस दौरान कोई हादसा भी हो सकती है, लेकिन बच्चों के लिए शिक्षा जरूरी है। इस वजह से वे यह जिंदगी का रिस्क उठाने को मजबूर है। ग्रामीणों की माने तो पिछले सालों में नदी पार करते समय उनकी नाव नदी में डूब चुकी है, जिसे देखते हुए शासन द्वारा नदी पर पुल निर्माण किए जाने के लिए दो साल पहले पुल के टेंडर कर दिए। राशि जारी होने के बाद काम भी शुरू हुआ, लेकिन पुल ठेकेदार द्वारा पुल का निर्माण कछुआई गति से किया गया। इस वजह से बारिश शुरू होने से पहले पुल के पिलर ही बनाए जा सके। ऐसे हालातों में ग्रामीणों को हर साल की तरह इस साल भी जान का जोखिम उठाकर नदी पार करनी पड़ रही है। इस वजह से नदी में उफान ज्यादा आने पर नाव भी बह जाती है। मुरैना से मनोज उपाध्याय की रिपोर्ट।